आज हम पढ़ेंगे कविता लच्मन मूर्चा और राम का विलाप इस कविता के रचेता स्री तुलसी दाजी हैं इस कविता में कभी कह रहे हैं कि इस कविता में कभी ने उस समय का वणन किया है जब हनुमान जी संजीवनी बुटी लेने जाते हैं तो कह रहे हैं कि हनुमान जी कहते हैं कि हे प्रभू मैं तुम्हारा प्रताप अपने मन में रक कर उर मतलब मन में रक कर तुरंत जा रहा हूं अस कही मतलब यह कहकर आया सुमाने आया पदबंदि मतलब भगवान के पहरों के वंदना करने हनुमान जी आया भरत बाहू अर्थाद भरत जी के बल और उनके गुरों को अपने मन में रखकर और स्रीराम जी के प्रति अपारस रद्धस रखकर मन-महुजात सराहद बार-ब ही निहारी बोले वचन मनुज अनुसारी यहां पर हनुमान जी को आने में थोड़ी सी देर हो रही है तो राम जी बिजलित हो रहे हैं अर्थाद ब्याकुल हो रहे हैं और सबाने मनुसे की तरह ब्योहार कर रहे हैं अर्थाद ब्याकुल हो रहे हैं और सोच रहे हैं कि आधी हिर्दय से लगा रहे हैं का ठंड अर्थातहीं मतलब हुआ बर्प ठंड और गर्मी को तुमने सहा है क्योंकि यहां पर दुप को दर्साया गया है इसलिए इसका भीता में कभी कह रहे हैं यहां पर कभी कह रहे हैं स्री राम जी कह रहे हैं अपने भाई लच्मर से कि तुम्हारे जैसा कप्रेम करने वाला मुझे भाई अब कहां मिलेगा तुम मेरी ब्याकुलता को सुनो और उठो उठा हू मतलब उठो विचलाई मतलब ब्याकुलता को समझो और उठो जव जानतेव मन बंधू विचलाई जव मतलब अगर जनतेव मतलब जानता बन बंधू बंधू मने भाई से विचलना होगा सिर राम जी कह रहे हैं कि अगर मैं जानता कि मुझे अपने भाई से बिछड़ना होगा तो मैं पितु वचन मनतेव नहीं ओहूँ अर्थात मैं पिता दीकी वचन को नहीं मानता सूत बीत नारी भवन परिवारा सूत मतलब बेटा, नारी मतलब पतनी, भवन मतलब घर, परिवार राम जी कह रहे हैं कि ये सब अगर एक बार हो ही जाही जग बार ही बारा अगर ये सब बार बिछड़ना भी पड़े या छुटना भी पड़े बार बार तो भी कोई विशेश हानी नहीं है अस विचारी, मतलब इस तरह विचार करके जिय जागहू ताता, मिलईन जगत सहोदर भाता ये सब बिछड़ भी जाएं तो उतनी हानी नहीं होती, पर तुम्हारे जैसा सगा भाई अर्था सहोदर भाता, मुझे फिर कहां मिलेगा अर्थात नहीं मिल सकता, जथा पंख बिनू खग अतिदीना, जिस प्रकार पंख के बिना खग मने चिडिया अतिदीन हो जाती है, अर्थात दैनी उसकी इस्थिती हो जाती है मनी भीनू फणी अर्थात मणी के बिना साप की जैसी इस्तिती हो जाती है करीबर गरहीना यहां पर हाथि और सूड के बारे में कहा गया है कि बिना सूड के हाथि की जैसी हालत हो जाती है वैसी ही हालत, असमम जीवन बंधू बिनतो ही, मेरी जिन्दगी भी बंधू, मतलब भाई, तुम्हारे भी न हो जाएगी, जव जड़ देव जियावाव मोही, अगर फिर भी विधाता, मुझे जबजस्ती जिन्दा रखेंगे, जियावाव मतलब जिन्दा रखेंगे, मोही मतलब मुझे तो जैवु अवद कौनव महु लाई तो मैं अवध्य किस महु से जाऊंगा नारी हेतु प्रिय भाई गवाई लोग मुझे कहेंगे कि नारी के लिए प्रिय भाई को खो दिया बरू अवजस सहते उजग माही इस तरह का अवजस सहन करने के मुझे मैं सकती नहीं है नारी हानी विशेश छती नहीं नारी की हानी अर्थत पत्नी की हानी हो भी जाए तो विशेश छती नहीं है अब अप लोकू सोकू सुत तोरा सही निठूर कठोर उर्मूरा पत्नी की हानी को मैं तो सह भी लेता अर्थात सोक सहन कर भी लेता परन तुम मैं अपने मन को कैसे निठूर करूं कि तुम्हारे सोक को सह सके उर्मूरा अर्थात मेरा मन कैसे कठोर करूं और तुम्हारे अगारा और अपने माता पिता के तुम प्राडों के आधार हो। अयोध्या जाओंगा то उन्हें क्या ऊतर दूँगा उठी की नमोही सिखावा हु भाई तुम उठो और मुझे ये बात समझाओ राम जी कह रही हैं कि मैं अध्या जाकर क्या मुझे दिखाऊंगा और क्या कहूंगा तुम उठो और मुझे बताओ बहुविदी सोचत सोच वेमूचन बहुत प्रकार से राम जी सोच विचार कर रहे हैं और व्याकुल हो रहे हैं और उनकी आँखों से आंशु बह रहे हैं इस्त्रवित्मा निबहना सलील राजी उदल लोचन यहां उनके कमल के पंखुडी के समान आखों से आशू बह रहे हैं उमा एक अखंड रभुराई नर गती भगत क्रिपाल देखाई यहां पर सीव जी अपनी पत्नी पारवती जी से कह रही हैं कि स्री राम जी बहुत ही महा हैं और अखंड है उन्होंने ऐसा उधारन प्रस्तूत किया है कि हमेशा लोग उसे याद रखेंगे नर गती भगत क्रिपाल दिखाई उन्होंने एक नर की स्थिती को भली भाती स्पस्ट किया है अर्थात उधारन प्रस्तूत किया है अब सोर्था में देखते हैं जी वापस नहीं आ रहे थे तो राम बिलाब कर रहे थे ब्याकुल हो रहे थे और स्री राम जी की ब्याकुलता देखकर वानर भी भैभीत हो रहे थे डर रहे थे और दुखी हो रहे थे इसी समय हनुमान जी वापिस आए आई गये ओ हनुमान तब वापिस आए जिमी करुणा बहवीर रस तो करून रस में अर्था दुख के जगह पर वीर रस का संचार हो गया उन लोगों में उत्साह भर गया है जब हनुमान जी वापिस आए अब यहां से देखे हरसी राम भेटी वहनुमाना अती कृतगन प्रभु परम सुजाना जब हनुमान जी वापिस आए तो राम बहुत खुस हुए और उन्होंने उसे गले से लगा लिया और उनके बहुत कृतग्य हुए तुरंत बैद तब किन्ह उपाई और उस समय जो वैद जी थे अर्थात उसमय के जो डाक्टर थे उन्होंने उपाई किया अर्थात लचमर जी का इलाज किया उठी बैठे लचिमन हरसाई तो लचमर उठकर बैठ गए और स्वस्त हो गए हिर्दय लाई प्रभु भेटियो भराता और राम जी ने लचमर जी को गले से लगा लिया हरसे सकल भालू कपी प्राता हरसे मतलब खुस हुए सकल मतलब सब भालू कपी मतलब बंदर वहाँ पर जो बंदर भालू थे सबी बहुत खुस हुए। अपने सिर्पटकने लगा याकुल कुमकरन पही आवा विविद यतन करी तहीं जगा तब कुमकरन को कई प्राकार से जतन कर दे रहा था मानहू काल देही दर भैसा मतलब काल के सवान मानू मतलब मानो कालू मतलब काल के देह मने सरीर काल के जैसा सरीर दिखाई दे रहा था कुम करन बुझा कहो भाई अब कुम करन उठने के बाद रावर से पुछने लगा कि कहो भाई काहे तो मुख रहे सुखाई क्य सुनाने लगा जेही प्रकार सिता हर यानी कि किस प्रकार उसने सिता का हरन किया तात कपी नसब निशिचर मारे महा महा जोधा संगारे यहाँ पर अपने भाई को बता रहा है रावार कि किस तरह राक्षस मारे गये और महा महा जोधा संघारी अर्थात महा रथी जो बड़े बड़े राक्षस थे और महा रथी थे उनका भी संघार हो गया दुर्मूक, सुररिपी, मनुज, अहारी, भट, अतिकाई, अकमपन, भारी यहां पर इबता रहे हैं कि दुर्मूक और सुर्यरपी और जो मनुस्यों को आहार बनाने वाले थे जो राक्षस थे उन सब का कैसे संघार हो गया अपर महोदर आदिक बीरा परे समर मही सब रण दीरा कैसे रण छेत्र में अर्था जहां पर युद्ध होता है उस छेत्र में कैसे बड़े-बड़े अकंपन और अतिकाय सरीर वाले राक्षसों का वध हो गया दोहा में देखते हैं सुनी दस गंधर वचन सब कुम करन बिल खान जगदंबा हरी आनी अब सठ चाहत कल्यान जब रावन की बात को कुम करन ने सुना तो बोला कि ब्याकूल होकर बोला अब चिड के बोला कि है भाईया तुमने जगदंबा अर्था सिता माता का हरन कर किया है तुमने उसे अपने घर हरन करके ले आया है तो अब तुम कल्यान कैसे चाह सकते हो अब तुम्हारा कल्यान नहीं हो सकता तो इस्टुडेंट्स मैंने आपको छोटी-छोटी बातों को पूरी अच्छी तरह से समझाने की कोशिज की है उमीद है आपको समझ में आ गया हो और अगर अमेरे बताने का तरीका आपको पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा थैंक यू